अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं रब्बे ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से, जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम वाला है। आज हम आपके लिए इतनी कमाल की इतनी ज़बरदस्त रेसिपी लेके आए हैं। Eiduladha के हवाले से रेसिपी है। Mutton chaap की रेसिपी आप ज़रूर बनाना चाहेंगे। बहुत ही शौक़ से लोग इसे खाते हैं और बहुत ही पसंद करते हैं और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लजीज रेसिपी होती है और हमारे अंदाज़ से आप बनाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए देख लेते हैं इसको हमने कैसे बनाया है। आपने वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखना है, स्टेप बाय स्टेप सभी चीज़ें आपसे हम शेयर करेंगे। बहुत ही लजीज रेसिपी होने वाली है। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए हमने यहाँ पे mutton chaap ली हुई है 500 ग्राम, जिसमें पीस लगभग 8 पीस है। तो हम इसे कुकर में डालेंगे और फिर हमने इसको बॉयल करना है। तो देखिए इस तरीके से हमने पीस को कट करवाया है। इस तरीके के पीसों को हमने सिंगल सिंगल पीसों को कट करवाया है और इसमें देखिए हम थोड़ा सा पानी शामिल कर देते हैं। बस ज़रा सा हम पानी डालेंगे क्योंकि चाप का अपना पानी भी रिलीज़ होगा। और इसमें हम नमक शामिल कर रहे हैं आधा चम्मच और यहाँ पे थोड़ी सी दालचीनी की स्टिक शामिल कर रहे हैं ताकि इसकी स्मेल वगैरह बिल्कुल दूर हो जाए। यहाँ पे थोड़े से लहसुन हमने बिना छीले इसमें शामिल कर दिए हैं। 5 से 6 जवे लहसुन है। थोड़े से अदरक के टुकड़े को हमने इसमें शामिल कर दिया है। आधी प्याज को हम इस तरीके से बस 2 हिस्सों में कट करके इसमें शामिल कर देंगे और बस हमने अच्छे से इसे मिक्स कर देना है और ढक्कन लगा के हम इसे कम अज़ कम 18 से 20 मिनट तक पका लेंगे ताकि हमारी चाप गल जाए। बहुत ज़्यादा नहीं गलाना है, बस 15 से 20 मिनट तक हमने पका लेना है। और यहाँ पे देखिए 3 टेबल स्पून हमने चने का बेसन लिया हुआ है और इसको हमने बाउल में शिफ्ट किया है और इसमें अब हम कुछ मसाले डालेंगे। यहाँ पे गरम मसाले का पाउडर आधा चम्मच और यहाँ पे एक चुटकी हमने काली मिर्च का पाउडर डाला है। आधा चम्मच हमने यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर शामिल किया, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर और यहाँ पे आधे चम्मच से थोड़ा ज़्यादा धनिया पाउडर, चाट मसाले का पाउडर 1 चम्मच और थोड़ा सा और हम शामिल करेंगे। 1.5 चम्मच के करीब हमने चाट मसाले का पाउडर शामिल कर दिया है। नमक हम बहुत ज़रा सा शामिल करेंगे, बस एक चुटकी हम नमक शामिल कर रहे हैं क्योंकि गोश्त में हमने नमक डाला हुआ है। और सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मिर्च की क्वांटिटी को आप बढ़ाना चाहें तो आप मिर्च के पाउडर को भी बढ़ा सकते हैं या फिर कुटी हुई लाल मिर्च या हरी मिर्च का पेस्ट भी शामिल कर सकते हैं। जितना तीखा आपको खाना पसंद हो मिर्च की क्वान्टिटी को इस हिसाब से एडजस्ट कर लें। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से हम इसे इस तरीके से फेंट लेंगे। ज़्यादा पतला हमने नहीं करना है, बस इस तरीके से देखिए गाढ़ा गाढ़ा सा हमने बना लेना है। तो अच्छे से फेंट के इसको हमने तैयार कर लिया है और उधर हमारी चाप भी पक चुकी होगी। तो चलिए चेक कर लेते हैं। चापों को हमने 20 मिनट तक पकाया है और बकिया जो एक्स्ट्रा प्रेशर है इसे हम निकाल देते हैं और इसे खोल के देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए बड़ी अच्छी सी खुशबू आ रही है। और यहाँ पे देखिए जिस तरीके की हमको चापें चाहिए थी वैसी गल चुकी हैं। बहुत ज़्यादा नहीं गलाना होता है कि छूते ही टूटने लगें, लेकिन बहुत ज़्यादा सख्त भी रहती है तो फिर खाने में एफर्ट करना पड़ता है, वो भी नहीं अच्छी लगती है। तो बिल्कुल अच्छी सी हमारी चाप गल चुकी है। जब हम इसे फ्राई करेंगे तो बहुत ही टेस्टी सी बनेगी। तो यहाँ पे देखिए mutton की थोड़ी सी यखनी बची हुई है, इसे हम जलाएंगे नहीं। हमने इसमें से अपनी चाप को निकाल लेना है और पानी का इस्तेमाल हम अपने पुलाव बनाने में या फिर हम शोरबा वगैरह बनाने में कर सकते हैं। बिल्कुल भी इसको फेंकिएगा नहीं, बहुत टेस्टी होती है।
इस तरीके से देखिए हमने चापों को निकाल के इसके मिक्सचर में रख लिया है और बहुत ही अच्छे से हम इसे मिक्स कर देंगे, बहुत ही अच्छे से इसके ऊपर हम कोट कर देंगे। तो देखिए बहुत ही टेस्टी सी हमारी रेसिपी तैयार होगी। बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा हमने बेसन नहीं डालना होता है कि बहुत ज़्यादा सिर्फ बेसन बेसन ही दिखे, बस इतना ही बेसन हम डाल के जब बनाएंगे तो हमारे चाप बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी। तो अच्छे से हम इस तरीके से कोट करके हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट देंगे ताकि अच्छे से मैरिनेट हो जाए। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे से मैरिनेट हो चुकी हैं। तो हम इन्हें ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगा के हम इसे 10 से 15 मिनट तक रेस्ट देंगे। और अगर आप इससे ज़्यादा भी रखना चाहें तो कोई हरज नहीं है, आप इस तरीके से मैरिनेट करके फ्रिज में रख सकते हैं और जब मर्ज़ी हो तब फ्राई कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ एक पैन लिया है हमने और पैन में हम तेल डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, बस देखिए हमने ज़रा सा तेल डाल दिया और तेल को हम अच्छे से गर्म करेंगे। बहुत ही अच्छे से तेल गर्म हो चुका है तो इसमें हम थोड़ा सा बटर डालते हैं। बहुत ही अच्छा इससे टेस्ट आएगा बटर से। और बटर डालते ही इसके साथ ही हम अपनी चाप को इसमें शामिल करेंगे। तो जितनी आसानी से आ जाएगी उतनी हम शामिल कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए इस पैन में चार ही आएगी और चार हम एक साथ शामिल करेंगे, चार एक साथ हम करेंगे तो दो बैच में हमारी चापों को हम फ्राई कर लेंगे। आँच को मीडियम रखते हुए हम फ्राई करेंगे। यहाँ पे चापें हमारी बहुत ही अच्छे से गली हुई हैं, हमें यहाँ गलाना नहीं है, बस अच्छे से हमें क्रिस्पी करना है और हमें फ्राई करना है। तो तीन से चार मिनट के टाइम लगा है दोनों साइडों से अच्छे से फ्राई होने में। देखिए कितना प्यारा सा गोल्डन सा कलर आ चुका है और बहुत ही अच्छी सी हमारी चापें फ्राई हो चुकी हैं। तो बस इस तरीके का कलर आ जाए तो हम निकाल लेंगे। हमारे चैनल पे आपको बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ईजी ईजी रेसिपीज़ मिल जाएंगी। आप हमारे चैनल का विजिट करें, Eiduladha के हवाले से डेली रेसिपी अपलोड हुआ करेगी इंशाअल्लाह ताला। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल का नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें ताकि हमारी रेसिपी आपको सबसे पहले मिल सके। तो देखिए बहुत ही टेस्टी बहुत ही अच्छी सी हमारी चाप को फ्राई कर लिया हमने और यहाँ पे हम निकाल लेते हैं। आयल पूरा इसमें बचा हुआ है, इसी आयल में हम दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेंगे। तो देखिए कितनी लजीज कितनी मज़ेदार रेसिपी कितने झटपट से हमने बना के तैयार की है। Eid ul Azha पे आप इसे बनाएंगे तो बहुत ही खुश हो जाएंगे, आप खुद ही बना के घर वालों से तारीफ़ अलग आपकी होगी। तो इस तरीके से आपने ट्राई करना है, घर वालों से तारीफ़ वसूल करना है। चैनल का विज़िट करें, आपको बहुत ही ईजी और बहुत ही टेस्टी रेसिपीज़ चैनल पे मिलेंगी। फीडबैक अपना आपने लाजमी देना है। जब भी आप रेसिपी बनाया करें तो फीडबैक दिया करें, आपके फीडबैक से हमें बहुत हौसला मिलता है। आपका फीडबैक करना, आपका कमेंट करना हमें बहुत ही अच्छा लगता है। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक कर दें, कम अज़ कम एक फ़र्द को शेयर भी ज़रूर कर दें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। चैनल पर अगर नए हैं या अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार लाजमी दें। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आप लोगों की रिज़्क में, उम्र में, ज़िंदगियों में बरकत अता फ़रमाए, आप लोगों के घरों में सुकून और मोहब्बत अता फ़रमाए। हमें भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ऐसी किसी टेस्टी और मज़े की रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।